नमस्कार, AK education V N S point zero two में आप सभी का स्वागत है। तो आज का टॉपिक है IGNOU TEE में अच्छे नंबर लाने के लिए कम समय में तैयारी कैसे करें। बहुत से लोगों ने सवाल पूछा था, सोचा कि जानकारी के लिए थोड़ा सा वीडियो बना दूं। तो आइए इस पर हम चर्चा करते हैं। IGNOU में जो एडमिशन होता है वो दो साइकिल में होता है वर्ष में, एक जनवरी में एक जुलाई साइकिल के लिए होता है। और एग्जामिनेशन Term End जो एग्जाम होते हैं वो दो बार होते हैं साल में, एक दिसंबर में होता है और एक जून में होता है। जून Term End एग्जामिनेशंस और एक दिसंबर का। तो कुछ पॉइंट्स हैं। अब एडमिशन लेने के बाद हम क्या करते हैं, IGNOU द्वारा संचालित विभिन्न कोर्स में नामांकन कराते हैं, फिर इंतजार करते हैं और नामांकन की पुष्टि होने पर तथा स्टडी मटेरियल हम लोग को प्राप्त हो जाता है तो असाइनमेंट लिख करके स्टडी मटेरियल पर, स्टडी सेंटर्स पर जमा करा देते हैं। और ये सब प्रक्रिया में इतना समय लग जाता है कि TEE सामने आ जाता है। IGNOU कोर्स करने वाले, IGNOU से कोर्स करने वाले अधिकांश लोग नौकरी पेशा कामगार लोग होते हैं, उनके पास बहुत ज़्यादा समय नहीं होता है। अभी हालांकि मैं बता देना चाहता हूँ, ये स्पष्ट करना चाहता हूँ आप लोगों का, IGNOU का जो पाठ्यक्रम है, पाठ्यक्रम सामग्री है, दोनों ही बहुत उपयोगी है। खास करके यूपीएससी, पीसीएस जैसी परीक्षाओं के लिए बहुत उपयोगी है। आप रिवीजन नोट्स के तौर पर भी IGNOU का मटेरियल का इस्तेमाल कर सकते हैं। एनटीए, नेट, प्रवक्ता भर्ती परीक्षा के लिए भी उपयोगी है, जो स्नातकोत्तर का पाठ्यक्रम है। लेकिन होता क्या है कि ढेर सारी पुस्तकें, स्टडी मटेरियल देखकर कई स्टूडेंट्स कंफ्यूज रहते हैं, क्या पढ़ा जाए और क्या नहीं। बहुत से लोग नौकरी पेशा वाले होते हैं, उन्हें बस प्रोन्नति के लिए सिर्फ डिग्री की आवश्यकता होती है। तो वैसे लोग कम समय में अधिक नंबर लाने के लिए सोच विचार में रहते हैं। जिन्होंने IGNOU की पढ़ाई की है उन्हें तो पता होगा, लेकिन प्रथम बार IGNOU से पढ़ाई कर रहे छात्रों के मन में एक प्रकार की भ्रांति और भ्रम रहता है कि IGNOU में मार्क्स कम आते हैं और दिए जाते हैं। तो आप बिल्कुल निश्चित रहें, ऐसा कुछ भी नहीं है। IGNOU में बहुत अच्छे मार्क्स आते हैं और IGNOU का, IGNOU द्वारा प्रदत्त जो डिग्री है वो भी हर जगह मान्य है। अब आगे हमारे सामने ये है सवाल है कि अच्छे, हमारे पास समय नहीं है और हम अच्छा मार्क्स लाना चाहते हैं तो हम क्या करें। तो कुछ पॉइंट्स हैं, उनको मैंने बुलेट पॉइंट में दिया है। यदि IGNOU, पहला है IGNOU पाठ्यक्रम पाठ्य सामग्री का अध्ययन। यदि आपके पास समय है तो आप जरूर ही पाठ्य सामग्री का अध्ययन करें। यदि आपके पास समय नहीं है तो कोई बात नहीं है, आप क्या करें, IGNOU की वेबसाइट पर जाएं और वहाँ से इस IGNOU स्टूडेंट ऐप से और दूसरा एक डाउनलोड, यहाँ पर प्रश्न पत्र डाउनलोड का ऑप्शन है, उसमें पाँच वर्ष का प्रश्न पत्र जो है डाउनलोड कर लें, दोनों Term End का, जून का भी और दिसंबर का, यानी कि आपके पास दस सेट हो जाएंगे। और उन जितने भी क्वेश्चन हैं उसमें जो बार बार जो क्वेश्चन रिपीट हो रहे हैं उनको आप मार्क कर लीजिए और उनको, उनकी तैयारी अच्छी प्रकार से कर लीजिए। उनका जो स्टडी मटेरियल है उसमें भी से भी तैयारी कर लीजिए। उसके बाद जो असाइनमेंट आपने लिखा है, तो तीसरा है जो असाइनमेंट आपने लिखा है वो असाइनमेंट्स को भी का भी एक बार रिवीजन अवश्य ही कर लें। ये इतना काम हो गया, आपने पाँच वर्ष के प्रश्न पत्रों का अध्ययन कर लिया, सभी प्रश्न अभी बिल्कुल आप तैयार हो गए। सबसे पहले किस प्रश्न का उत्तर लिखें, अब आता है सबसे पहले आप जब परीक्षा में आप जाते हैं तो वहाँ पर क्या है कि किस सवाल का उत्तर सबसे पहले लिखना है। आप उसी प्रश्न प्रश्न का उत्तर सबसे पहले लिखें जिन्हें आप अच्छी तरह से जानते हैं।
क्योंकि जो भी कॉपी देखने वाला होता है वो सबसे पहला प्रश्न पढ़ता है, उसके आठ दस लाइन पंद्रह लाइन पढ़ता है, यदि अच्छा से लिखा हुआ है तो बाकी के उत्तर और प्रश्नों का जो है मार्किंग भी वैसी तरह से करता है। इसलिए ये मन में एकदम पूरी तरह से बैठा लें कि जब भी आप एग्जामिनेशन में जाएँ तो सब ये काम करें कि जो भी प्रश्न है सभी प्रश्नों को एक बार पढ़ लें और जिस प्रश्न को आप सबसे अच्छी तरह से जानते हैं उस प्रश्न को सबसे पहले कर लें। उसके बाद दूसरा सवाल आता है, दूसरा अगला पॉइंट है समय प्रबंधन। कई लोग क्या करते हैं एग्जामिनेशन में जाने के बाद कि पहला प्रश्न तो खूब अच्छा से आ रहा है, उसी पर पाँच छः आठ दस पेज भर दिए, उसके बाद के लिए उनके पास समय नहीं बचता है, तो उससे कोई फायदा नहीं है। आपने दो प्रश्नों का उत्तर खूब बढ़िया से लिख दिया और तीन प्रश्न छोड़ दिए तो कोई प्रश्न कोई फायदा नहीं है। अच्छा नंबर लाने के लिए हमेशा ध्यान रहे, मैंने कम से कम पाँच छः कोर्सेज किए हैं IGNOU से और मुझे इसका पूरा अनुभव है, तभी मैं अनुभव के आधार पर मैं आपको बता रहा हूँ। सभी प्रश्नों का अटेम्प्ट करना जितने ही बताए गए हैं, पाँच करना है, दस में से पाँच करना है, तो आपको पाँचों का करना ही करना है, अच्छा नंबर लाना है तो आप दो प्रश्न का अच्छा से उत्तर लिख करके अच्छा मार्क्स नहीं ला सकते हैं। जैसे भी आपको आता हो, सबसे अच्छे जिस प्रश्न को सही ढंग से लिख पाते हैं सबसे पहले करें, उसके बाद वाले को आप वैसे क्रम में बना करके और जो सबसे कम जानते हैं उसको सबसे लास्ट में लिखें और थोड़ा समय बचा लें और उस पर सोच सोच के अच्छा से बना के लिख दें। कॉपी को ब्लैंक कभी नहीं छोड़ना है। IGNOU में यदि आपको नंबर लेना है, मैं आपको सिर्फ कहता हूँ, कॉपी को ब्लैंक कभी नहीं छोड़ना, आपको कॉपी को भरना ही भरना है। ये आप परीक्षा में जाने से पूर्व अपने दिमाग में बैठा लें कि जा करके वहाँ पर तीन घंटे में आपको कॉपी भरना ही भरना है। कोई कोई प्रश्न दो, दो घंटे का भी होता है, तो उस तरह से अपना टाइम का हिसाब किताब कर लें। उसके बाद हैंड राइटिंग है, कम से कम पहला और दूसरा जो प्रश्न लिखते हैं तो हैंड राइटिंग का थोड़ा ख्याल रखें, अच्छा से लिखें ताकि जो फर्स्ट इंप्रेशन जो होता है, जो भी कोई भी एक कॉपी देखने वाला आपका पहला कॉपी खोलेगा, पहला प्रश्न पढ़, कुछ लाइनें पढ़ेगा तो तो कि हाँ बंदे ने अच्छा लिखा है, हैंड राइटिंग अच्छी है, ये हो गया। उसके बाद लास्ट गाइड बुक की सहायता। देखिए IGNOU का जो मैं स्पष्ट करना चाहता हूँ, IGNOU का जो स्टडी मटेरियल है, पाठ्यक्रम एकदम बिल्कुल सही है। यदि आप स्टडी मटेरियल को पढ़ लेते हैं तो आपको अलग से कोई गाइड बुक पढ़ने की आवश्यकता नहीं है। यदि फिर भी आपके पास समय नहीं है और बहुत ज़्यादा कंफ्यूज हो रहे हैं आप, तो एक गुली बाबा है, गुली बाबा की एक गाइड मिलती है, उसको आप खरीद सकते हैं और उसमें कुछ मोटा मोटी तौर पर पढ़ सकते हैं। तो अभी सभी पॉइंट्स हमने कवर कर लिया। IGNOU पाठ्य सामग्री का अध्ययन, यदि आपके पास समय है तो IGNOU के पाठ्य सामग्री का अध्ययन करें, नहीं है तो विगत पाँच वर्ष के प्रश्न पत्रों को डाउनलोड कर लें और उन्हीं प्रश्नों को पढ़ें और अच्छी तैयारी कर लें। कुछ प्रश्न जो बार बार रिपीट हो रहे हैं तो उनको मार्क करके और उनको अच्छी तरह से तैयारी कर लें। असाइनमेंट के बाद जो आपने बनाया होगा उसकी कॉपी एक आपके पास होगी तो आप उसका रिवीजन कर लें। कभी कभी ऐसा होता है कि एक आध दो, दो तीन सवाल जो है असाइनमेंट से ही आ जाते हैं टर्म एंड में। उसके बाद है सबसे पहले किस प्रश्न का उत्तर लिखे, बता दिया कि जो प्रश्न का उत्तर आप सही से लिख सकते हैं उसको सबसे पहले अटैम्प्ट करें। उसके बाद समय प्रबंधन का ध्यान रखें कि किस कितना किस सवाल के लिए कितना समय देना है आपको। तीन घंटे का यदि आपका समय है तो तीन घंटे में किस प्रश्न पत्र, किस प्रश्न को कितना टाइम देके अच्छे से लिख सकते हैं आप, उस समय से अपना रूपरेखा बना लें और उसी अनुसार काम करें। अन्यथा यदि छोड़ देते हैं, दो अच्छे से लिखे तीन छोड़ देते हैं, तीन अच्छे से लिखे दो छोड़ देते हैं तो अच्छा मार्क नहीं आएगा। हैंड राइटिंग यदि अच्छा कर पाते हैं तो बहुत अच्छा है, ये आपके लिए एडेड पॉइंट होगा। हैंड राइटिंग अच्छी होनी चाहिए एग्जामिनेशन में। और IGNOU में अच्छा लिखने से मार्क भी आता है। बहुत बार मैंने देखा है कि कई बार मैं नहीं पढ़ पाता हूँ, लेकिन मेरी थोड़ा हैंड राइटिंग अच्छी है तो अच्छे मार्क्स आए हैं।
जबकि मैं कंटेंट में अच्छे से नहीं लिख पाया था, फिर भी मेरे मार्क्स अच्छे आए हैं। और गाइड बुक की सहायता, गाइड बुक की सहायता मैंने कभी नहीं लिया, लेकिन फिर भी मैंने गोली बाबा की जो पुस्तकें मैंने देखी हैं उसमें प्रश्नों के हल दिए गए हैं और कम समय में आप कुछ प्रश्नों का हल पढ़ करके तैयारी कर सकते हैं। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट थे, इन पॉइंट का ध्यान रख के आप IGNOU के TEE में बहुत अच्छा मार्क ला सकते हैं। कम से कम सेवेंटी एटी परसेंट तो मार्किंग आ ही सकती है, क्योंकि टर्म एग्जामिनेशन का सेवेंटी परसेंट का वेटेज होता है और असाइनमेंट का थर्टी परसेंट का वेटेज दिया जाता है। असाइनमेंट का थर्टी परसेंट है और TERM END का सत्तर परसेंट जी, यानी कि सौ में से जितना आपका मार्क्स आएगा उसका सेवेंटी परसेंट और जितना असाइनमेंट मार्क आएगा उसका थर्टी परसेंट जुड़ करके टोटल मार्क्स बनता है। और बिल्कुल बिल्कुल बेफिक्र होकर आप तैयारी कीजिए। मेरी शुभकामनाएं आपके साथ हैं। Thank you. फिर अगले वीडियो में मिलते हैं आपसे।